सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल Exam Tricky को और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिले। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी स्पेशल एजुकेशन के अभ्यर्थियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Tricky में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे RCI का नया प्रोग्राम, यानी कि RCI ने जारी किया है एक नया programme community based inclusive development training programme. इसका नाम दिया गया है CBID। दोस्तों इसका ड्यूरेशन क्या होगा, जैसा कि मैंने सुबह मॉर्निंग में एक वीडियो अपलोड की थी जहां पर मैंने आपको सारी चीज़ें बताई थी, लेकिन एक नया नोटिस आ चुका है जिसमें सारी चीज़ें एक डिटेल से दी हुई हैं। वहां पर मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, किस Mode से आप इसको कर सकते हैं, Admission का प्रोसेस क्या होगा, एग्जामिनेशन जो है उसका प्रोसेस क्या होगा, किस प्रकार से आप एडमिशन ले सकते हैं इसका प्रोसेस क्या होगा, जॉब प्रोस्पेक्टस क्या होगा। दोस्तों संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा बस, क्योंकि तभी आपको समझ में आएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने सुबह वीडियो नहीं देखी सही से और उसके बाद में आपके क्वेश्चन तो बनना जायज़ है, जब आप वीडियो सही से नहीं देखेंगे तो क्वेश्चन आपके मन में तो उठेंगे ही। दोस्तों इसके बाद में फिर भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन रहता है तो आप बता सकते हैं। संस्थान, जैसा कि मैंने आपको सुबह बताया था कि सात संस्थानों में इसकी मान्यता दी जाएगी और कितनी कितनी सीटें होंगी एक संस्थान में, इस पर भी बात होगी। जैसा कि आपको सभी को पता है कि जो डीएड की सीटें होती हैं वो 25 से 30 होती हैं, तो इसी प्रकार से जब इसकी जो सीटें होंगी वो कितनी होंगी। और दोस्तों लास्ट डेट जो है वो 15 जून 2021 है फॉर्म भरने की। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर यदि नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या कुछ है जानकारी। तो दोस्तों जैसा कि आप ये देख रहे हैं Rehabilitation Council of India का नोटिस, और यहाँ पर देखिए दिया गया है invitation of proposal to conduct community based inclusive development training programme. और यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने आपको मॉर्निंग में बताई थी कि यह जो आपका मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया और जो आपका मेलबर्न यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया के और RCI, इसके बीच में यह प्रोग्राम चलाया जाएगा, इन दोनों के द्वारा यह प्रोग्राम चलाया जाएगा। और इसके बाद में दोस्तों सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी कि सात रीजनल लैंग्वेज में आपका ये प्रोग्राम चलेगा। जो मेन आपका समझने की चीज़ है वो दोस्तों ड्यूरेशन, मैंने आपको सुबह भी बताया था कि जो इसका ड्यूरेशन रहेगा वो सिक्स मंथ का इसका ड्यूरेशन रहेगा। Mode जो होगा वो रेगुलर Mode से होगा और रेगुलर Mode में ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी, रेगुलर Mode से होगा, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। ये प्राइवेट Mode से नहीं होगा, रेगुलर Mode से होगा। आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं और ऑनलाइन भी कर सकते हैं। Admission process जो होगा, जिन जिन संस्थानों में इसकी मान्यता दी जाएगी वहां पर आप डायरेक्ट एडमिशन करा सकते हैं। और जब मान्यता जिन संस्थानों में मिल जाएगी तो उनकी लिस्ट जो है वो RCI अपलोड कर देगा अपने वेबसाइट पर। मैं आपको जानकारी दे दूंगा किस किन किन संस्थानों में इसकी मान्यता मिली है, तो आप लोग वहां पर अपना अगर एडमिशन कराना चाहते हैं तो एडमिशन करा सकते हैं। डायरेक्ट एडमिशन होगा, कोई भी आपका जो कह सकते हैं कि कोई भी आपका फॉर्म जो है वो कॉलेज ही भराएगा, ना कि आरसीआई के वेबसाइट पर आपको फॉर्म देखने को मिलेगा। तो आपको ना कोई एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, ना कोई मेरिट बेस पे एग्जाम देना होगा, आपका जो एडमिशन होगा वो डायरेक्ट होगा। जो इनटेक यानी कि कितनी सीट्स होंगी पर बैच में, आप सभी को पता है कि डीएड में आपकी 25 या 30 सीटें होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको 40 स्टूडेंट्स देखने को मिलेंगे, 40 स्टूडेंट्स पर बैच में मैक्सिमम देखने को मिलेंगे। एग्जामिनेशन बड़ी जो कौन होगा वो कौन होगा, एग्जामिनेशन कौन कराएगा, तो दोस्तों national board of education in rehabilitation यानी कि एनबीईआर जो है दोस्तों, या इसका जो एग्जाम होगा वो कराएगा। इसके बाद में दोस्तों अगर सर्टिफिकेट की बात करते हैं, certificate will be awarded by national board of education in rehabilitation NBER। इसके द्वारा दोस्तों सर्टिफिकेट दिया जाएगा आपको। ना यह कोई डिप्लोमा है, ना कोई आपकी डिग्री है, ये आपका है क्या सर्टिफिकेट। और जो आपका जॉब प्रोस्पेक्टस होगा वो क्या होगा, on successful complaint of the training programme CBID works will be termed and Divyang Mitra. जो भी इसको कर लेगा, जो भी इस प्रोग्राम को कर लेगा वो दिव्यांग मित्र का है कहा जाएगा, दिव्यांग मित्र का दर्जा उसको दिया जाएगा। जैसा कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता होते हैं और जो आपकी आशा बहनें होती हैं, उसके हिसाब से जो दिव्यांग मित्र होगा वहाँ पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ में जब विद्यालय में कोई दिव्यांग बच्चा पढ़ने के लिए आएगा तो दोस्तों उसके लिए यह प्रोग्राम चलाया जा रहा है, उसके लिए उसको क्या कहा जाएगा, दिव्यांग मित्र कहा जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फीस, फीस के लिए किसी भी नोटिस में, जितने भी नोटिस अभी तक जारी हुए हैं, फीस के लिए कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। फीस की जैसे ही जानकारी निकल के आती है आपके सामने मैं आपको बता दूंगा। साथ ही साथ यहां पर आप देख सकते हैं how to apply. दोस्तों how to apply में आप जब देखेंगे तो eligible organisation faithfully fulfilling the above criteria may obtain the detailed norms, guidelines and application form for the council website. दो दोस्तों जो भी एलिजिबल ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं आरसीआई यानी कि W W W dot rehab council dot N I C dot in पर दोस्तों जाकर के वेबसाइट पर एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फॉर्म का भी खाका जो है वो दे दिया गया है वेबसाइट पर। और इसकी जो लास्ट डेट है दोस्तों 15 जून 2021 है। जो भी संस्थान, जो भी संस्थान एलिजिबल अपनी एलिजिबिलिटी लेना चाहते हैं, रिकॉग्नाइज होना चाहते हैं, तो वो दोस्तों 15 जून तक फॉर्म ले सकते हैं। इसके बाद में जो है एडमिशन का प्रोसेस वो होगा स्टार्ट। दोस्तों 15 जून तक कहाँ पर rehab council of dot N I C dot in पर अपना फॉर्म भरा जा सकता है, जो भी संस्थान एडमिशन लेना चाहता है वो।
तो दोस्तों, और इसके बारे में अगर कोई भी जानकारी निकल के आती है तो आपको बता दिया जाएगा। और इसके बाद में जितनी भी जानकारियां हैं, कोई भी जानकारी निकल के आएगी आपको बता दिया जाएगा। काफ़ी स्टूडेंट्स थे फीस के लिए परेशान थे, तो मैंने देखा कि जितने भी आपके यहाँ पर नोटिस आए हुए हैं वहाँ पर फीस का कोई भी जिक्र अभी तक नहीं किया गया है। तो हो सकता है कि 15 के बाद में या अभी कोई और नोटिस आए उसमें आपका फीस का जिक्र हो। तो दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहेगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए क्वेश्चन के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।